तो भाई लोग इस स्क्रीन से तो तुम लोग काफी फैमिलियर हो चुके होंगे लेकिन गाइस क्या होगा अगर मैं आप लोगों को बोलूँ कि एक बंद की गेम लोग इन हो चुके है जी हाँ दोस्तों उसकी game login हो चुकी है और उसको जो notice आ रहा है वो notice मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ तो notice उसको जो पहली बार आया था वो notice तो बिल्कुल similar है जो हम दोगों को आ रहा है लेकिन guys उसकी game update हुई थी और उसकी game login होने के बाद येक notice है और वो notice है ये notice हमारे वाले notice से विल्कुल similar है बस इसका लिखने का अंदाज थोड़ा सा अलग है तो उसके बाद इस बंदे को reconsider का option आता है जिसके बाद ये बंदा reconsider को जैसे ही दबाता है तो उसके बाद देखो guys इस बंदे के साथ तो scam हो जाता है क्योंकि compiling resources करने के बाद उसको लगता है कि ये game चलने वाली थी लेकिन guys मैं आपको बता दूँ जैसा कि server इस टाइम पर बंद है तो किसी की भी game कोई भी बड़ा creator भी होगा उसकी भी नहीं चलेगी क्योंकि server ही पीछे से बंद है तो खुद common sense लगाओ भाई game नहीं चलने तो guys ये रही थी notice की बात लेकिन notice से भी important बात ये है कि हमें royal pass कौन सा वाला मिलने वाला है तो मैं आप लोगों को royal pass की सबसे बड़ी जो लीक निकल के आ रही है उसी लीक के बारे में बताने वाला हूँ तो guys इस time जो आपको visible है वो आपको tire rewards मिलने वाले हैं आपको एक ग्रोजा की skin मिलेगी तो guys जिस जिसके पास ग्रोजा की skin नहीं है उसको तो इस बारेंक पुछ करना बनता है तो guys ग्रोजा की skin होने के साथ आपको ये cap मिल जाएगी ये parachute मिलेगा और वही normal normal चीजें जो हर क तो भाई लोग अब बात कर लेते हैं हमें update कौन सा मिलने वाल है तो काफी सारे लोग मिराज है कि हमें update 2.5 मिल रहा है जबकि PUBG में 2.6 चला है तो हम इतना assume कर सकते हैं कि हमें इस वाले update में काफी सारे updates को mix करके मिल सकता है या एक spider-man mode वाला update हमें for a month जरूर मिल सकता है तो गाइस यह सिर्फ लीक्स हैं यह कोई confirmed news नहीं है तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगी है तो आप हमें support कर लाएँ